नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक और नई वीडियो में। बात करेंगे हरियाणा सरकार के कच्चे पक्के कर्मचारियों की आज की मुख्य खबरों की। तो सफाई कर्मी भी सरपंचों की नहीं सुनेंगे तो वह किस काम के एसोसिएशन। तो सरपंच एसोसिएशन जो है उन्होंने सफाई कर्मचारियों पर आरोप लगाए हैं कि सफाई कर्मचारी जो है सरपंचों की बातें नहीं सुन रहे हैं, गांव में सफाई कर्मी की बजाय मनमानी करते हैं। और उन्होंने सफाई कर्मियों को कई बार बुलाया और गांव में सफाई की बात की, फिर भी कर्मचारी उनकी बात नहीं मान रहे। इसलिए विभागीय नियमानुसार पंचायत का प्रस्ताव पास कर आगामी कार्रवाई के लिए बीडीपीओ कार्यालय भेजा जाए। अगली खबर निकल के आ रही है रोडवेज से संबंधित। तो रोडवेज चालकों को नहीं मिल रहा ओवरटाइम, आंदोलन की चेतावनी दी है यूनियन पदाधिकारी। बोले साल 2018 से चल रही है यह समस्या। हेड ऑफिस ने रूटों का सर्वे कराया था लेकिन अब तक लागू नहीं किया गया। मानसिक परेशानी से गुजर रहे हैं चालक। रमेश शोकंद ने कहा कि 15 अक्टूबर के बाद उस इसको लेकर बड़ा आंदोलन छेड़ा जाएगा ताकि चालकों व परिचालकों के बीच ओवरटाइम विसंगति को दूर किया जा सके। हरियाणा में छः छः हज़ार चालक व परिचालक और जहां कर्मियों की संख्या कम है वही ओवरटाइम है। विभाग के निर्देशानुसार ही ओवरटाइम दिया जाता है। जहां चालकों व परिचालकों की संख्या कम है वहीं ओवरटाइम दिया जाता है, जहां संख्या पूरी हो वहां रेस्ट दिया जाता है। अश्विनी कुमार जीएम साहब ने कहा। अगली खबर निकल के आ रही है पब्लिक हेल्थ के कर्मचारियों की। तो विभागों में कार्यरत कर्मचारियों की मांगों व समस्याओं पर गंभीरता से मंथन किया। हरियाणा पब्लिक हेल्थ कर्मचारी संघ जो है इन्होंने बैठकर जो अपना मंथन किया है। और मुख्य मांगों की बात करें तो ठेकेदारी प्रथा के तहत लगे शेष कर्मचारियों को हरियाणा कौशल रोजगार निगम में पोर्ट कराया जाए और सरकार द्वारा कौशल रोजगार निगम के कर्मचारियों को दी जाने वाली सुविधाओं को जन स्वास्थ्य अभियांत्रिक विभाग के कर्मचारियों पर लागू करवाना तथा इन कर्मचारियों को वास्तविक अनुभव स्थापित करवाना, एलडीएफ के माध्यम से दी जाने वाली सुविधाओं का लाभ दिलवाना, जिन पदों की योग्यता सेवन नियमों में मैट्रिक आईटीआई उल्लेखित है उन पदों का वेतनमान पच्चीस पाँच सौ करवाना और कौशल रोजगार निगम के माध्यम से विभाग में कार्यरत कर्मचारियों को साठ वर्ष तक जॉब सुरक्षा प्रदान करवाना। तो ठीक ये HKRN के रूप में इन्होंने अपना जो है मुख्य रूप से मांग करना ताकि जितने भी पब्लिक हेल्थ के अंतर्गत जो कर्मचारी लगे हुए हैं ठेकेदारी प्रथा से निकाल के उनको हरियाणा कौशल में लेके आ जाए, सैलरी जो है पच्चीस पाँच सौ की जाए जिसकी आईटीआई कर रखी है जिसने भी। तो अगली खबर निकल के आ रही है वो आ रही है नगर पालिका के कर्मचारियों से। नगर पालिका में सफाई कर्मियों से हो रही शोषण को लेकर चौथे दिन भी प्रदर्शन जारी रहा भाई। लगातार जो है इनका प्रदर्शन चला हुआ है और अपील कर सफाई कर्मचारियों ने पिछले छः महीने से उनतीस सितंबर 2022 के एग्रीमेंट व हरियाणा सरकार के इकतीस मार्च 2021 के समान काम समान वेतन आदेशों को लागू करने का जो मुख्य मांगे रखी हैं। अगली खबर निकल के आ रही है, हरियाणा सरकार ने ग्रुप ए व ग्रुप बी पदों में अनुसूचित जाति के अफसरों के लिए प्रमोशन में 20% का जो आरक्षण है वो लागू कर दिया है। विभागों को एससी कैटेगरी के लिए अब ग्रुप ए व बी के पदों की गणना करनी होगी।
तो प्रमोशन के आदेश सुप्रीम कोर्ट में लंबित मामले में पारित होने वाले किसी भी आदेश के अधीन होंगे। अगली खबर निकल के आ रही है, वो आ रही है क्लर्कों की भर्ती से संबंधित। तो योग्यता सूची से बाहर होने वाले क्लर्कों को झटका मिला भाई। हाई कोर्ट ने ग्यारह सौ अठहत्तर क्लर्कों की जो याचिका है वो खारिज कर दी है। लंबे समय से लगभग डेढ़ साल हो गया है ये याचिका चली हुई थी। इन्होंने कोर्ट में मामला दे रखा था कि हमें बिना नोटिस के बाहर निकाला गया है रिजल्ट रिवाइज होने के कारण। अगली खबर, ग्यारह सौ अठहत्तर क्लर्कों की सेवा समाप्ति के आदेश के खिलाफ याचिका खारिज हो चुकी है। अगली खबर रहेगी ग्रुप डी सीईटी एग्जाम से। आपको पता है सीईटी एग्जाम होने वाला है 21 और 22 अक्टूबर को। तो ग्रुप डी की परीक्षा में आईसीस से ही परीक्षा केंद्र में जाने दिया जाएगा। एचएसएससी बोर्ड जो है अब की बार सीईटी की तरह ही ग्रुप डी सीईटी के अंदर भी जो है आंखों की पुतलियों की जांच करके ही अंदर जाने दिया जाएगा, एग्जाम के अंदर एंट्री होगी। ग्रुप डी परीक्षा के लिए ग्रुप सी की तर्ज पर आंख की पुतली के साथ मिलान किया जाएगा और परीक्षा के अंदर अंदर जाने दिया जाएगा। गड़बड़ी की है कोई भी गुंजाइश नहीं छोड़ी जाएगी। फिर भी अगर ऐसा कोई होता है तो भाई कुछ भी मामला आता है तो सीधा बात है कैंडिडेट पे कोर्ट केस हो जाएगा। तो ये आज की थी मुख्य खबरें। इसी तरह हर रोज़ अपडेट हम लेकर आते रहते हैं। कच्चे पक्के कर्मचारी से जुड़ी हर जानकारी आपको मिलती रहेगी। वीडियो आपने देखा इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद।